Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, प्रीवियस ईयर में पूछे गए Physical Education से रिलेटेड किसी भी एग्जाम्स जो KVS, AVS, TGT, PGT, UP, TGT, PGT and Jharkhand, Rajasthan TGT, PGT में जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में कोई पूछे गए हैं उन सब के टॉपिक वाइज क्वेश्चंस को मैं आपके सामने प्रस्तुत कर रही हूँ, जिसमें आप अपना प्रैक्टिस कर सकते हैं। जो भी थ्योरी सेशन आपने पढ़ा होगा, मैंने थ्योरी सेशन भी कंप्लीट 80% कर दिया है, जो आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स के V S, N V S, T G T, P G T, L T के सिलेबस के अकॉर्डिंग है। तो दोस्तों, ये सीरीज चल रहा है, सीरीज नंबर 8 है, जो आज बताने वाली हूँ कि परिसंचरण तंत्र से जितने भी क्वेश्चंस प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं उनका विवरण यहाँ पे होगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचता रहेगा। तो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि मानव शरीर का सबसे व्यस्त अंग है। चार ऑप्शन दिए हुए हैं। सबसे व्यस्त अंग कौन सा होता है? जैसा कि आप सबको पता है, हृदय। दोस्तों मानव शरीर का हृदय सबसे व्यस्त अंग है, क्योंकि यह हमारे एक मिनट में 72 से 75 बार स्पंदन यानी धड़कता है और यह विभिन्न अंगों में रुधिर को पहुंचाता है और विभिन्न अंगों से अशुद्ध रक्त को लाता भी है। इसमें जो धमनी और शिरा दो होती हैं, जो शिराएं होती हैं हमारे समस्त अंगों से अशुद्ध रक्त को हृदय में लाता है आकर के, एंड जो धमनी होता है वो हमारे हृदय से शुद्ध रक्त को समस्त शरीर में पहुंचाता है। और हृदय के सिकुड़ने को सिस्टोल एंड फैलने को डायस्टोल कहते हैं। यह प्रक्रिया मानव जीवन में निरंतर चलता रहता है, इस कारण हृदय को सबसे व्यस्त अंग कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? इसका सही ऑप्शन है पेरिकार्डियम। हृदय की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? पेरिकार्डियम। दोस्तों हृदय की उत्पत्ति मेसोडर्म से हुई है और इसमें तीन परतों से बना होता है हृदय।
जिसको पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम ये तीन परतें होती हैं। दोस्तों कभी-कभी पेरिकार्डियम न कह के बाहरी परत को एपिकार्डियम भी बोल देता है, क्योंकि इस तरह से भी इसको बोला जाता है कि एपिकार्डियम, मायोकार्डियम, एंडोकार्डियम, क्योंकि एपिकार्डियम सबसे बाहरी परत होता है और एपिकार्डियम परत जो होता है वो पेरिकार्डियम के तीन परतों से बना होता है और जिसके अंदर सेरस नामक पदार्थ भरा रहता है। इसलिए कभी-कभी बाहरी परत को एपिकार्डियम भी बोल सकता है और पेरिकार्डियम भी बोल सकता है। इसको आप ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि उच्च रक्तचाप के समय हृदय के किस भाग को कठिन कार्य करना पड़ता है? जैसे कि आप सब परिसंचरण तंत्र एवं हृदय के बारे में पढ़े होंगे तो इसका सही आंसर देंगे। तो उच्च रक्तचाप के समय हृदय के किस भाग को ज्यादा कार्य करना पड़ता है, कठिन कार्य? तो बायां वेंट्रिकल को, यानी बाएं निलय को, क्योंकि वहीं से रक्त पंप करके एरोटा मुख्य से यानी मुख्य धमनी से समस्त अंगों में रक्त पहुंचाया जाता है। इसलिए वो हमारा बायां धमनी, बायां निलय जो है हमारे हृदय में सबसे ज्यादा वर्क करता है। और वो भी उच्च रक्तचाप हो हो गया तो, तो और ज्यादा उसको वर्क करना पड़ेगा, जिससे क्या हो जाता है, जब ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है तो जिससे बाएं निलय में अतिवृद्धि हो जाती है, लेफ्ट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी हो जाती है, जिससे हृदय हाइपरट्रॉफी नामक हृदय की बीमारी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दबाव के बीच के अंतर को किस नाम से जाना जाता है? तो इसका सही आंसर होता है पल्स प्रेशर। दोस्तों सिस्टोलिक और डायस्टोलिक दबाव के बीच के अंतर को पल्स प्रेशर बोला जाता है। Systolic pressure and diastolic pressure होता क्या है? सिस्टोलिक प्रेशर जो है दोस्तों, जब बाएं निलय के संकुचन के दौरान जो रक्त का दाब धमनियों पर पड़ता है उसको सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। यानी कि दोस्तों जब बाएं निलय संकुचन होता है उस समय रक्त धमनियों द्वारा शरीर के विभिन्न भागों तक पहुंचाया जाता है, तब उस दौरान जो दाब धमनियों पर पड़ता है उसे सिस्टोलिक दबाव कहते हैं, सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। एंड डायस्टोलिक प्रेशर, ये सिस्टोलिक प्रेशर जो है 120 एम एच जी होता है। एंड डायस्टोलिक प्रेशर क्या होता है कि जब बायां निलय पुनः प्रकुंचित होता है रक्त भेजने के बाद, भेजते समय जो धमनियों पर दबाव पर, दबाव पड़ता है उसको तो डायस्टोल सिस्टोलिक प्रेशर कहते हैं। एंड जब भेजने के बाद पुनः प्रकुंचित होता है और रक्त, तब रक्त उसमें भरने लगता है, तो भरते समय उस दौरान जो दबाव धमनियों पर पड़ता है उसको डायस्टोलिक कहते हैं।
डायस्टोलिक प्रेशर कहते हैं, जो 80 एम एम एच जी होता है। यानी भेजते समय जो दबाव धमनियों पर पड़ता है रक्त का, उसे सिस्टोलिक का प्रेशर कहते हैं, और फिर भरते समय जो प्रेशर धमनियों पर पड़ता है उसे डायस्टोलिक दबाव, दबाव कहते हैं, प्रेशर कहते हैं। यह जो है, जो है व्यक्ति में रक्त दाब जो है 120 और 80 एम एम एच जी होता है। 120 जाने का यानी सिस्टोलिक प्रेशर और 80 आने का यानी कि डायस्टोलिक प्रेशर। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन ब्लड बैंक की तरह कार्य करता है? तो इसमें सही ऑप्शन होगा प्लीहा। प्लीहा जो है ब्लड बैंक की तरह कार्य करता है। यह रुधिर की तत्कालीन आवश्यकता से जितना रुधिर को आवश्यकता है शरीर को, उतना से जो अधिक रक्त बचता है उस रुधिराणुओं का संग्रह करके रखता है प्लीहा, और यहाँ पे आवश्यकता पड़ने पर इन्हें रुधिर को मुक्त करती है। नेक्स्ट है दोस्तों, लाल रुधिर कोशिकाओं का उत्पादन कहाँ होता है? तो इसका उत्पादन होता है, इसका सही ऑप्शन है अस्थि मैरो यानी बोन मैरो में। एंड दोस्तों मनुष्य में प्रति घन मिलीलीटर रक्त जो है 5 मिलियन होता है। मनुष्य में प्रति घन मिलीलीटर जो लाल रक्त कोशिकाएं होती हैं वो 5 मिलियन होती हैं। लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? अस्थि मैरो यानी बोन मैरो में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लाल रक्त कोशिकाओं का निर्माण कहाँ होता है? ये तो हो चुका है दोस्तों, जैसा कि मैंने बता दिया कि अस्थि मज्जा यानी बोन मैरो में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चोट लगने पर रक्त को जमाने का कार्य कौन करता है? तो कौन करता है? रक्त प्लेटलेट्स करता है। ठीक है दोस्तों, इसको थ्रोम्बोसाइट भी बोला जाता है। प्लेटलेट्स का वैज्ञानिक नाम थ्रोम्बोसाइट है, जैसे कि आरबीसी का एरिथ्रोसाइट एंड डब्ल्यूबीसी का ल्यूकोसाइट एंड प्लेटलेट्स का थ्रोम्बोसाइट वैज्ञानिक नाम होता है। दोस्तों मनुष्यों में प्लेटलेट्स की जो संख्या होती है 2 से 5 लाख या 1.5 से 5 लाख तक होती है। और यह किस काम में आता है? रक्त के जमाने का कार्य, रक्त स्कंदन के कार्य में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि चोट लगने पर रक्त स्राव को रोकने एवं रक्त जमने में कौन सा तत्व सहायक होता है? ये तो वही क्वेश्चन हुआ, इसका सही आंसर हुआ थ्रोम्बोसाइट। दोस्तों थ्रोम्बोसाइट दे सकता है, प्लेटलेट्स दे सकता है, इसलिए आपको दोनों नाम याद रखना होगा कि थ्रोम्बोसाइट प्लेटलेट्स को कहते क्या है वैज्ञानिक भाषा में, तो थ्रोम्बोसाइट्स।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि निम्नलिखित में से कौन संचारित होता है? निम्नलिखित में से रक्त से कौन संचारित होता है? एंजाइम्स, ऑक्सीजन, हार्मोन्स। जैसा कि दोस्तों उपयुक्त सभी, यहाँ पे रक्त में एंजाइम भी और हार्मोन और ऑक्सीजन तीनों संचारित होते हैं, तो option number D correct answer, उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मानव में सामान्य धड़कन दर कितना होता है? तो मानव में सामान्य धड़कन दर कितना होता है? धड़कन दर बहत्तर बार प्रति मिनट। जैसा कि आप सबको पता है, कभी-कभी बहत्तर से पचहत्तर बार भी दे देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मनुष्य के हृदय को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है? दोस्तों जैसा कि मनुष्य के हृदय को एक बार धड़कने में कितना समय लगता है? तो जीरो दशमलव आठ सेकेंड का समय लगता है। दोस्तों हमारा हृदय जो है प्रति मिनट पाँच से छह लीटर रुधिर पंप करता है और उसको एक बार धड़कने में जीरो दशमलव आठ सेकेंड समय लगता है। और दोस्तों इसमें जो रक्त हृदय हृदय से रक्त शरीर की तरफ भेजता है तो एक धड़कन में, एक पंप में जितना वो रक्त शरीर की तरफ भेजता है उस रक्त की मात्रा को स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं, जो कम से कम सत्तर से बहत्तर एमएल होता है। और जितना स्ट्रोक हार्ट रेट होता है उतना ही स्ट्रोक वॉल्यूम होता है। और ये होता है दोस्तों, ये तो प्रति धड़कन रक्त के पंप करने की क्षमता को स्ट्रोक वॉल्यूम कहते हैं, जबकि प्रति मिनट रक्त जो पंप किया जाता है उसको कार्डियक आउटपुट कह, आउटपुट कहते हैं। कार्डियक आउटपुट का सूत्र होता है दोस्तों स्ट्रोक वॉल्यूम गुणे हार्ट रेट। तो स्ट्रोक वॉल्यूम सत्तर हो जाता है आपका और बहत्तर हार्ट रेट हो जाता है, दोनों का आप गुणा करेंगे तो पाँच दशमलव जीरो टू लीटर होगा, यानी कि हमारे शरीर में कितना रक्त होता है प्रति मिनट, कितना रक्त इसका भेजता है तो पाँच से छः लीटर, पाँच लीटर, ठीक है, पाँच दशमलव zero two litre. Next question है दोस्तों कि स्वस्थ मनुष्य के हृदय की औसत गति प्रति मिनट कितनी होती है? तो इसमें कितना होता है, इस ऑप्शन में कोई भी नहीं दिया है, जबकि बहत्तर प्रति मिनट होता है, बहत्तर से पचहत्तर, तो इसमें कोई भी ऑप्शन सही नहीं है। तो दोस्तों ये कई प्रकार से क्वेश्चंस घुमा फिरा के पूछ सकता है, इसलिए जो वही वही क्वेश्चन रिपीटेड हैं उसको मैं छोड़ दे रही हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक रक्त की बूंद में कितने सेल्स होते हैं? जैसा कि एक रक्त की बूंद में पांच मिलियन सेल्स होते हैं, यानी कि पांच मिलियन का मतलब पचास लाख, दस लाख में एक मिलियन होता है। एंड दोस्तों एक रक्त की बूंद में कितने सेल्स होते हैं? तो पांच मिलियन सेल्स होते हैं। जबकि ये लाल रुधिर कणिकाओं का पूछा है, लेकिन डायरेक्ट पूछ दिया है एक बूंद की रक्त में कितना सेल्स होते हैं, तो पांच मिलियन। जबकि ये प्रश्न क्या होना चाहिए था कि ये एक रक्त की बूंद में लाल रुधिर कणिकाओं में कितना सेल्स पाया जाता है, तो पांच मिलियन सेल्स पाया जाता है। वहीं पूछ देगा आपका रुधिर प्लेटलेट्स में कितना पाया जाता है, तो डेढ़ से चार लाख या पांच लाख ऐसे होता है। और श्वेत रुधिर डब्ल्यूबीसी में पांच हजार से ग्यारह हजार तक पाया जाता है एक घन मिलीलीटर आयतन में, या उसको एक बूंद बोल सकते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों, लाल रुधिर कणिकाओं में कौन सा तत्व ऑक्सीजन एवं कार्बन डाइऑक्साइड के वाहक का कार्य करता है? कौन करता है? तो आप सबको पता है हीमोग्लोबिन, जो हमारे ऑक्सीजन को एल्वियोलाई, फेफड़े के एल्वियोलाई से ग्रहण करके फेफड़े में जाकर शुद्ध होता है, वहां से हीमोग्लोबिन वहां के ऑक्सीजन को ग्रहण करके हमारे समस्त शरीर में परिवहन का काम करती है, समस्त शरीर को पहुंचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त का कार्य है, रक्त का क्या कार्य है? ए है ऑक्सीजन की आपूर्ति, बी वृद्धि कारकों को ले जाना, सी इनमें से दोनों, और डी इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों ये ऑक्सीजन की आपूर्ति भी करता है और वृद्धि कारकों को भी ले जाता है, जो भी प्रोटीन्स वगैरह होते हैं, minerals and energy, carbohydrate, protein, वसा, ये सबको ले जाने का कार्य हमारा रक्त ही करता है। तो ये सही ऑप्शन होगा इनमें से दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, धमनियां रक्त ले जाती हैं, कहाँ से ले जाती हैं? हृदय को कि हृदय से कि मस्तिष्क को कि किसी में नहीं? तो धमनियां रक्त हमारे हृदय से समस्त शरीर की ओर ले जाती हैं, और हमारे शरीर, समस्त शरीर से रक्त, अशुद्ध रक्त को कौन लाता है हृदय में? तो शिराएं लाती हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, शरीर में धमनियों का कार्य क्या होता है? क्या होता है? हृदय से रक्त ले जाना। हमारे समस्त शरीर में हृदय को, हमारे हृदय समस्त शरीर को रक्त पहुंचाने का कार्य कौन करता है दोस्तों? हमारा धमनियां करता है। दोस्तों जैसा कि एक महत्वपूर्ण क्वेश्चन ये है कि ये हमारे जो धमनियां होती हैं वो कितने भागों में बटी होती हैं। जैसे कि बाएं निलय से जब एरोटिक वाल्व के रास्ते मुख्य धमनी में, धमनी से समस्त शरीर को भेजा जाता है तो वो धमनियां कई भागों में बढ़ जाती हैं। एक धमनी होती है जिसे कोरोनरी धमनी कहते हैं, जो हमारे स्वयं हृदय को ही रक्त सप्लाई करती है और वहां से रक्त वापसी कोरोनरी साइनस के द्वारा होता है। और दूसरा धमनी की शाखा दाईं और बाईं कैरोटिड धमनियों में बढ़ जाती है। जो कैरोटिड धमनियां दाएं और बाएं कैरोटिड धमनियां जो होती हैं हमारे शरीर के सिर और गर्दन के दोनों हिस्सों को खून पहुंचाती हैं। तो कौन पहुंचाती हैं सिर और गर्दन के दोनों हिस्सों को? दाईं और बाईं कैरोटिड धमनियां पहुंचाती हैं। फिर एक शाखा जाती है, तीसरी शाखा दाईं और बाईं सब क्लेवियन धमनी, जो हमारे कंधों और भुजाओं को रक्त पहुंचाती हैं। एंड फिर आगे चल करके कई शाखाओं में बट करके आंतरिक अंगों को खून पहुंचाती हैं और यह आगे चल करके उदर क्षेत्र में दो भागों में बढ़ जाती हैं, दाईं और बाईं इलियक धमनी, जो हमारे पेल्विक क्षेत्र में स्थित अंगों को रक्त पहुंचाती है और वही धमनी फिर आगे हमारे पैरों तक, नीचे पैरों तक जाती है, जिसे वहां जाकर के इसको फीमोरल धमनी कहते हैं। तो ये सब भी दोस्तों आपको जानना आवश्यक है, क्योंकि एक नया क्वेश्चन पूछेगा तो आप कंफ्यूजन हो जाएंगे, इसलिए मैं इतना डिटेल में बता रही हूँ। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है कि धमनी के अंदर पाए जाने वाले रुधिर का रंग होता है, तो कैसा रंग होता है धमनी के अंदर? लाल रंग। क्यों? क्योंकि हमारे धमनी के अंदर शुद्ध रक्त बहता है और यह हमारे समस्त शरीर को रक्त आपूर्ति करता है हमारे हृदय से ले जाकर के। जबकि यही पूछेगा कि सीरा के अंदर पाए जाने वाला रक्त का रंग कैसा होता है, तो उसमें नीला रंग होता है, क्योंकि वह अशुद्ध रक्त होता है, वो हमारे समस्त शरीर से अशुद्ध रक्त को हृदय में पहुंचाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हृदय वाहिनी के किस हिस्से में रक्त के बहाव की गति सबसे कम होती है? तो सबसे कम किस वाहिनी में होगी दोस्तों? जैसा कि हमारा हृदय से रक्त जाता है धमनी में, धमनियां आगे चल करके कई छोटी-छोटी धाराओं में व्यक्त हो जाती हैं जो रक्तवाहिनी हो जाते होती हैं। रक्तवाहिनियां भी कई पतले पतले धाराओं में व्यक्त हो जाती हैं, जैसे केशिका कहते हैं। तो सबसे रक्त बहाव की सबसे कम गति होती है आपकी केशिका में, जिसे कैपिलरीज बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हैवी एक्सरसाइज करते समय रक्त प्रवाह बढ़ता है। जब आप हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो रक्त प्रवाह किधर की ओर बढ़ता है? मस्तिष्क की ओर, कि स्केलेटल मसल की ओर, कि शरीर के निचले हिस्से की ओर, कि उपयुक्त सभी की ओर? जैसे कि आपने सही उत्तर दे दिया होगा, इसका सही आंसर है स्केलेटल मसल्स की ओर, जो हमारी रेखित पेशियां होती हैं। जब हम हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो हमारी पेशियों की तरफ स्केलेटल मसल की ओर, जो हमारे अस्थियों से जुड़ी हुई पेशियां होती हैं, टेंडन के द्वारा जो अस्थियों से जुड़ी हुई पेशियां होती हैं, ऐच्छिक पेशियां यानी रेखित पेशियां, उस तरफ जुड़ती हैं, उसको स्केलेटल मसल्स बोलते हैं। ये सामान्यतः विश्राम के समय रक्त लगभग 15 से 20% धारीदार मांसपेशी यानी स्केलेटल मसल्स की ओर मसल की ओर पूर्ति करता है। जबकि जब हैवी एक्सरसाइज करते हैं तो रक्त प्रवाह का कुल 80 से 85% तक स्केलेटल मसल्स की ओर रक्त आपूर्ति करता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, और जो क्वेश्चंस बचे हुए हैं नेक्स्ट सीरीज में होगा। I hope कि दोस्तों आपको क्वेश्चंस समझ में आते होंगे, और जो भी कमियां होंगी दोस्तों मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा, और जो भी अच्छा आपको लगा मुझे कमेंट में उसको भी बताइएगा। एंड और किस टॉपिक पर आपको कंफ्यूजन है उस टॉपिक को भी बताइएगा, उस कंफ्यूजन को भी मैं दूर करने की पूरी कोशिश करूंगी। और जितने भी टॉपिक थ्योरी सेशन में भी अभी बचे हैं उन सबको भी मैं पूरा करूंगी, और जो MCQ क्वेश्चंस previous year के हैं इसको डेली बेसिस पे मैं चालू रखूंगी। बस आप प्रैक्टिस करते रहिए और थ्योरी सेशन भी देखते रहिए और प्रैक्टिस भी करते रहिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के दोस्तों। एंड दोस्तों पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट सीरीज में, तब तक के लिए।